नमस्कार दोस्तों क्या आपके चेहरे पर भी दाग धब्बे हैं या कील मुहासे हैं एकने पिंपल्स हैं या छोटी छोटी फिंसियां होती हैं चेहरे पर और चेहरा बहुत ज्यादा सामला है यानि की काला है आप उसे बिल्कुल साब सुत्रा बनाना चाते हैं चेहरे पर ग हूँ जो कि बिल्कुल सुरक्षे था बिल्कुल सेफ है और इसे कोई भी कर सकता है तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखेगा लेकिन आपने अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लिए साथ में घंटी वारी निशान को दबान ना भूलेगा ठीक है दोस्तों तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को दोस्तों उसके लिए आपको क्या चाहिए चीनी चाहिए यह आप चीनी देख रहे होंगे कटोरी में चीनी चाहिए और एक टमाटर चाहिए दोस्तों यह बिल्कुल ही सस्ती चीज़े हैं आपको जो जहां पर आपको इसे लगाना यानि कि चहरे पर इसे लगाना है तो बिल्कुल आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों बिल्कुल आसान है ये आपने इसे चीनी में ऐसे मिलाना है इसको ऐसे लगा लेना है चीनी में और निबू अगर हो तो इसको भी ऐसे लगा सकते हैं तो आपने simple क्या करना है कि इस प्रकार से इसको लगाना है अपने चहरे पर और आप दोस्तो मैं इसको आपको बिल्कुल करके दिखा रहा हूँ जिससे कि आपको यकीन हो जाए और आप इसे result भी अभी अभी देखोगे बिल्कुल तो वीडियो को पूरा देखना दोस्तो दो ह दोस्तो आपने इसको simply ऐसे लगड़ते रह难ा हैं चेहरे पर लगातार इसको रगड़ना है अईसे दो या तीन मिनट तक और ऐसे ही दोस्तों आपने इसे 10 से 15 मिनिट तक के लिए छोड़ देना है चेहरे को ठीक है इस प्रिकार से आपने छोड़ देना है इसे जब यह 10-15 मिनिट हो जाए आपके तो ठंडे पानी से साफ पानी से इसे बिलुकुल धो लेना है तो मैं आपको हलके से इसको धो देता होगे वो आप मुझे बताना कि सच में हुआ था साफ या नहीं हुआ था तो दोस्तों यह देखे यह पहले पहली बार करने से इतना आपको रिजल्ट दिखेगा तो आपने क्या करना है कि दोस्तों हफते में इसको दो बार जरूर लगाना है और ऐसा आपने लगातार 2-3 म में आपको यह बिल्कुल सेफ है कोई भी इसका नुकसान नहीं है और अगर आपको इससे कुछ नुकसान होती है जलन वगेरा होती तो आप इससे तुरंद बंद कर दीजेगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा साथ में शेर भी जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलेगा दोस्तों धन्यवाद